आप सभी लोग भली भाती जानते होंगे कि जब उत्तरफिदेश की राजनीती की बात हो और अखलेश यादो को अगर छोड़ दिया जाए तो आप समझें कि बेपक्ष एक तरह से खतम हो जाता है अभी आप जानते हैं कि अगर कोई बेपक्ष में दमदार बना हुआ है तो वो है अखलेश यादो तो आपने लोगों ने देखा है कि हमने पहले योगी आदितनात के बारे में देखा उसके बाद मुलाइम सिंग यादो के बारे में पूरी जानकारी देखी उसके बाद मायवत्ती जी के बारे में पूरी एक तरह से हम लोगों ने उनकी जिंदगी के बारे में जाना आज हम लोग बात करेंगे अखलेश यादो के बारे में इनका कहां जनम हुआ है कहां एनोंने सिख्चा ली है और इनकी राजनितिक सफर कहां से सुरूं हुआ है अभी इनकी position क्या बनी हुई है और इन पर बिवाद भी कुछ खड़े हुई है तो उस पर भी हम लोग बात करेंगे और भी आपके अगर जान में कोई नेता है अभी उत्तरपदेश की बात कर रहा हूँ तो आप लोग बताईए उसकी वी वायोगराफी कबर करवा दूँगा ठीक है क्योंकि आप लोगों को कम से कम आपकी राजनिताओं के बारे में मालू तो होना चाहिए तभी तो आप बोट देंगे उने उनकी विचारधारा क्या है वो लोग सोचते क्या है आपके लिए करते क्या है तो आप समझ सकते हैं ठीक है वैसे आप देखेंगे आपके पिधान मंतरियों को हम लोग उने देखा है और आप लोग समझ सकते हैं कि मतलब आजादी के जश्ट वाद जैसे आप देखिए जवाहल लाल नहरू लाल भादो सास्त्री अटल विहारी वाच्वेई यहां तक आप देखेंगे काफी अच्छे पिधान मंतरी दिये और आजकल आप देख रहे हैं जो पिधान मंतरी के दौर और राजनीती का दौर यसमें वोग समय में आप देखेंगे अकले सियादो के बारे में अगर हम बात करें तो आप देखेंगे कि इनका पूरा नाम अकले सियादो है और इनके आप लोगोंने स्पीच भी सुने होंगे इनके भासड़ भी देखे होंगे इस तरह से घुमा फिराके बात करते हैं कि आप सोची इनकी बात भी पूरी हो जाती है और जिसे टार्गेट पर रखना चाह रहे हैं वो भी समझ जाता है। मतलब आप समझी कि बहुत ही एक तरह सी बयानवाजी बड़ी समझ सूच के करते हैं। ठीक है और इनकी अगर हम लोग जनम की बात करें तो एक जुलाई 1973 को इनका जनम होता है। और इन्हें एक नाम से और जाना जाता है। टीपू के नाम से इन्हें जानते हैं। और आप लोगोंने मुलाहिम सिंग एक पिक्चर आई हुई है, मोवी बनी हुई है। उसमें देखेंगे आप लोग तो और अच्छे से जान पढ़ेंगे। और इनके अगर हम लोग जनम इस्थान की बात करें तो सैफ़ई जिलाई टावा उत्तर पिदेश में इनका जनम होता है। और सैफ़ई काफी चर्चा में भी बना रहता है देश भर में। इनके पिता जी है जो आप देखते हैं कि उत्तर पिदेश के पूर मुखमंत्री भी रहे हैं। और इनकी माता की बात करें तो मालती देवी के पुत्त हैं। इनकी अगर हम लोग सिक्छा की बात करें तो आप देखेंगे इनकी सुरुवाती सिक्छा होती है राजिस्थान मिलिटरी स्क करते हैं उसके बाद यह सिड़नी और यहां से आप देखेंगे कि पर्यावर्ण अभियांतकी में इसना कुत्तर यानि कि आप सोचिए फोष्ट गेजियेट करते हैं ठीक है और इनकी पत्नी की बात करें तो आप सभी जानते हैं डिंपल यादव इनकी पत्नी का नाम है और बच्चे भी इनकी एक बेटा है और दो बेटियां है तो बेटी का नाम आप देखेंगे अरजुन यादव और बेटी है एक का नाम है अदीती यादव दूसरी है टीना याद बार्ग की बात कर लें या फिर उनके जो भी जिंदगी रही है और राजनीती में आपके लोगों की जब बड़ी दिल्चस्पी होती है कि कभ पहला चुनाओ इन्होंने लड़ा कौन-कौन से चुनाओ किस तरह से इन्होंने निकाले इनके सौक भी देख लीजे दिल्चस्प बी क्या-क्या है इनकी किर्किट खिलना इन्हें पसंद है फुटवाल खिलना भी इन्हें पसंद है संगीत सुनना भी पसंद है और फिल्म देखना भी इन्हें पसंद है एक इन पर विवाद फिल्म देखने को लेकर रहा है उसे भी हम लोग आंगे बात कर लेंगे और इन के हाँतों में है एक तरुसे आप कह सकते हैं कि पूरी सत्ता की पावर इनः के हाँतों में किसकी समाजबादी पारटी की टीक है उसके बाद देखेंगे आप लोग cent पसंदीदा नेता इन के अगर रा réponse रहें तो राम मनुवर लोहिया हैं और आप जानते हैं कि कहते हैं ऐसा कि इनकी जो समाजबादी पार्टी की जो विचारधारा है राम मनुवर लोहिया की विचारधारा पर चलने वाली पार्टी है अब आती है बात इनकी राजनेतिक यात्रा की कि कहां से इनकी राजनेतिक यात्र सुरू होती है तो सबसे पहले तो आप देखेंगे सन 2000 की बात है कब की सन 2000 की बात है एक उपचुना होता है वह कन्योज लोकसवा से 13 भी लोकसवा के लिए वो चुने जाते हैं तो आप लोगों को पहले मालू होना चाहिए कि सन 2000 में ये लोकसवा सदस बनते हैं ठीक है कहां से कन्योज लोकसवा से फिर आप देखेंगे 2004 की बात है और आप जानते हैं कि 14 भी लोग सभा के चुनाव होते हैं इसमें भी वो लोग सभा सदस चुने जाते हैं और आप सभी लोग जानते भी होंगे कि उत्तरफिदेश में आप जानते हैं कि 80 सीटे हैं लोग सभा में और राज्य सभा में आप देखते हैं की 31 सीटें देखने कुबलेगी और विधान सभा में आप देखेंगे 403 सीटें देखने कुबलेगी और विधान परिशत में आपको 100 सीटें देखने कुबलेगी इसलिए आप जानते हैं कि उत्तर पिदेश राजनीती के चित में इतना मत फूर्ड इस्थान रखता है और आप लोगों से पहले भी बता चुका हूँ ऐसा माना जाता है कि अगर उत्तर पिदेश अगर किसी पाइटी ने अपने कबजे में ले लिया वहां से अपनी सीटें निकाल ली तो केंदर में सत्ता में आने का एक तरह से उसकी आदी सफलता उसे फिराब्त हो जाती है और आप सभी लोग एभी जानते होंगे कि जो बिधान सभा होती है इसमें आप देखते हैं जिसे आप लोग बिधायक कहते हैं बिधायकों को जनता डारेक्ट चुनती है लोकसवा सदस को भी आप जानते हैं कि डारेक्ट जंता द्वारा चुनी जाती है लेकिन आप देखे कि राज्य सवा होती है जो इसे आपके विधायक होते हैं जो जिनने आप लोग MLAV कहते हैं इनके द्वारा राज्य सवा सदसों को चुना जाता है तो ये भी आप लोग याद रखें फिर आप जानते हैं कि 2009 में आम चुना होते हैं और वह तीसरी बार पंदरवी लोकसवा के सदस चुने जाते हैं यानि कि अभी आप कह सकते हैं कि जब से इनकी राज्य नितिक सफर सुरू हुआ है अभी तक आप देखेंगे कि इन्होंने हार का मुए इन्हें नहीं देखना पड़ा या आप कह सकते हैं कि हार का सुआत इन्होंने नहीं चका फिर आप देखेंगे कि 10 मार्च सन 2012 की बाते क्योंने समाजबादी पार्टी का नेता निव्थ किया जाता है पर आप डेखें कि 15 मार्च छिस्तन 2020 को वह 38 बरस की आईउ में उत्तर पिदेष के युवा मुख्मंतरी बनते हैं और 2021 से लेकर आप डेखते हैं कि 2017 तक वो उत्तर पिदेष के मुख्मंतरी रहते हैं कई आप देखते हैं उनके द्वारा अच्छे अच्छे काम भी किये गए हैं, देखिए एक बात हमेशा याद रखिए, कोई भी मुखमंत्री हो, कोई भी पिधान मंत्री हो, उसके समय में कुछ तो देखिए आप कह सकते हैं कि कुछ तो आपके काम होते हैं, ऐसा नहीं कि पिधेस में विधान सभा चुनाओ होते हैं, और आप जानते हैं कि अकले स्यादों ने कॉंग्रेस पायटी से गटबंदन किया था, फिर भी आप देखेंगे समाजबादी पायटी चुनाओ जीत नहीं सकती है, उसे के पास बहुमत नहीं मिलता है उसे, और आप देखते है कि इन्हें अपनी पायटी में मतलब आप समझते हैं कि बगावद भी हुआ, बड़ा बिवाद परिवार बिवाद बना रहा है, इसी का रेजल्ट आप देखते हैं कि 2017 की बिधान सभा में इन्हें बहुमत नहीं मिलता है, और आप जानते हैं कि BJP सत्ता में आती है, और उत माप करिए 2019 में आपके लोग सबा चुनाव होते हैं, सत्तरवी लोग सबा के, और आप जानते हैं कि आजमगार से अकले से आदाव चुनाव लड़ते हैं और वो चुनाव जीतते भी हैं, दिनेस लाल, निरवा इनके विरोध में खड़े हुए थे, लेकिन इन्हें नहीं ह हासिल की हैं, तो आप कहे सकते हैं कि अच्छे नेता हैं और देखिए, आप कहे सकते हैं कि जब मौदी की हवाचल रही थी, 2014 की बात कर लिजे, या फिर आप लोग 2019 की बात कर लिजे, अगर अपनी सीट अगर बचा लिए हैं, तो इतना तो मानना पड़ेगा कि जन्ता में अच्छी पहुंच है, अच्छी पकड है, ठेक हैं? और आप देखिए, आने वाली चुनाव में क्या होता हैं, यह तो आने वाला बच्थी बताएगा, और इन पर अगर बिवादों की बात करें, कुछ बिवादों से भी अकले से आदों जुड़े रहे हैं, तो आपने दे इसमें इनका हस्त छेप था, सन 2014 में एक बिवाद और खड़ा हुआ था, आप लोगों ने देखी होगी एक बॉलीवोड मोवी आई हुई थी, पीके, इसमें कहा गया था कि जाली कॉपी डाउनलोड करने के, और देखने के जुरम में उनकी खलाप F.I.R. दरज की गई थी अकलेस यादव के, ठीक है? और 2016 में भी आप लोगों ने देखा हुगा, एक बिवाद इन पर और भी रहा है, कहराना की मुद्धि पर मीडिया द्वारा सवाल पूचने पर, अकलेस में मीडिया पर अपमान जनक टिपड़ी करते हुए, मीडिया के खिलाप अप सब्द कहे जिसमें उन्हें कड़ी आलोचना का सामना भी करना पड़ा था, तो इनसे जुड़े कुछ विबाद भी है, और मैंने प्रहली भी कहा है, आप लोगं से, कि मतलब ये बड़े घुमा फिरा की बात करते हैं, आप लोग कही इनकर इंटर्वीव पड़े हुए, उन्हें आप तो ये तो हैं अखले से आदो आपकी, इनके बारे में अभी आप देखी कि उत्तरविदेश में अच्छी, काफी अपनी फेट बनाये हुए, एक नाम उभर के आता है, आगे हम लोग बात करेंगे, जैन्त चौदरी के बारे में, एक नया आप देख रहेंगी कि दलित नेत का चंद सेकर रावड, इनका नाम भी काफी उभर के आया हुआ है, तो कई लोगों ने कहा भी यह कि इनके बारे में भी हमें बात करनी चाहिए, तो आने वाले समय में जब भी टैम मिलता है, हम लोग इनके बारे में भी बहुत अच्छी से बात कर लेंगे, कि कम से कम उभर रहा है जो नया नेता हा रहा है उसके बारे में मालू तो हो रहा है ठीक है तो मिलेंगे हम लोग आंगे